दोस्तो शवागत करते हैं। वर्क पर्मट दे एप्लीकिशना बारे कहल लारएंगे स्पाउज ओपन बर्परमट दा ञेडरा preserv है जनवरी दो हजुर्त वाईव तो बाद दा प्रसास है ओInstagram चाहर। पहला आप्लीकेशन जीड़े सीगें एप्लीकेंट सी उन्होंने डेट डेट साल दोदो साल भी कई अप्लीकेंट लगे है डिसीजन प्रापत करन दे लई चाहे हो अप्रूबला चाहे रिफ्यूजला बट हूं ता जीड़ा सेक्सेस रेट है वह बहुत नेर बहुत 95-97% सेक हो गया बिच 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 एप्लीकेशन जीड़ी है पंदरा भी जून नों भी लगिया सी उन्हा देवी डिसीजन आगे ने सो देख सकते हैं बिच नियर बाउट टू मन्थ दे बिच ही जीड़ेंगा है एप्लीकेंट नों डिसीजन मिल रहे ने जदो स्टार्टिंग दे रहे हर बार दसा जानदा बट कितना किते जीड़ेंगा फिर भी दो चार पांच परसेंट स्पाउस दे बिच रिफ्यूजल आ रही है तो कही रिफ्यूजल है बैलड हुन दी है और रिफ्यूजल नों आपा डनाई नहीं कर सकते उस्टे बिच एप्लीकेंट तूही कोई नहीं कोई गलती हुई हुन दी है अप्लीकेशन सम्मेट करना बेड़े चाहे हो फिनेशल डॉकुमेंट नों लेके हो जे जहां हो रिलेशनशिप दे डॉकुमेंट नों लेके हो जे बट कई बार जेडी रिफ्यूजल आ ओ बिना किसे रीज़न तो आ जान दी है जो के पहला तो डॉकुमेंट रिक्वेस्ट मंगी जान दी है नौक बीडी जॉब मंगी है तो आड़े स्पाउस दी एज पर रोक्वार्मेंट तुसी जॉब दे डॉकुमेंट अपडेट कर दिने हो जेलरी स्लिप्स अपडेट कर दिने हो फिर भी जेड़ा डिसीजन आ ओ पॉ अब दी एप्लीकेशन नौन री क्रिंशीडर कर वा साख टी है एक बेकोईट तो लेटर लिखना चाहिए कंद एक तसी एक लेटर दे पर आपनिंट दिने नहीं तो ऑप्लीकेशन और अप्मेंड प혈क के लाटर ले उचन प्रॉप यहां। बैलेड रीजन लिखो अगर तोड़ा spouse study पर मरते है बड़ तोड़ी refusal आ जाने भी तोड़े spouse को नौक भी दी job है नी जो के काफी एप्लिकेंटर नो आई है पिछले समय देवे थे फिर यह सी वीडियो बना रहे है ता उस दा एक letter लिखा जावे भी एद्दा करके मेरा spouse study पर कर देते है फिर भी जेड़ा है गागा ओड सीजन जेड़ा तो अनो रिफ्यूज कर देता है जान्दा ता उसनो रिकंसीडर देली तुसी अपनी application पास सकते हो दोबारा सम्मेट करन दी काली ना करो काफी application दा success rate इस दे पिछ अनू मिले आ उस तो बाद ही यसी वीडियो ब तुस्ट को कित अचीन घ्रफापे कर सकते हैं जान्दा प отвеч युच कर दा लेटर है और तो बोड़े देली तो ऊससारे है सब्सक्राइब करन जानू देनिग रहे